हेलो एवरीवन, मैं vikram Kumar आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल scholars concept के ऊपर स्वागत करता हूं। methods in biology से रिलेटेड आज हमारा ये लेक्चर ट्वेंटी फोर्थ रहेगा और आज के लेक्चर में हम microscopy से रिलेटेड जो हमारे csirnet के अंदर, डीबीटी के अंदर जो हमारे PYQs क्वेश्चन है उनको हम आज के लेक्चर में यहाँ पे डिस्कस करके चलेंगे। microscopy से रिलेटेड जो हमारा एक टॉपिक होता था रिजॉल्विंग पावर या फिर हम कह सकते हैं लिमिट ऑफ रिजोल्यूशन का, उसके जो हमारे PYQs है वो हमने ऑलरेडी डिस्कस किए हुए हैं। तो अगर आप इनसे रिलेटेड अगर आपको कोई भी न्यूमेरिकल बेसिकली, क्योंकि इनके अंदर हमारे जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन आते हैं microscopy के अंदर, वो हमने रिजॉल्विंग पावर और जो हमारी लिमिट ऑफ रिजोल्यूशन है उसके जो PYQs जब हमने डिस्कस किए थे तब हमने उनके वहाँ पे क्लियर कर लिया था। तो अगर आपको इनसे रिलेटेड अगर कोई भी आपको डाउट है तो आप हमारे उस लेक्चर के थ्रू अपने डाउट को क्लियर कर सकते हो। आज के लेक्चर में हम microscopy से रिलेटेड जो हमारे थ्योरेटिकल क्वेश्चंस है उनको हम यहाँ पे डिस्कस करके चलेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम हमारे आज के लेक्चर को। लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले एक बार हम जो हमने microscopy को कवर किया है, जो हमने अलग-अलग टॉपिक को यहाँ पे अलग-अलग टेक्निक्स को जो हमने यहाँ पे कवर किया है उनको हम यहाँ पे एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो जैसा कि हमने microscopy के अंदर क्या बताया था कि microscopy हमारा क्या होता है, ये हमारी वो टेक्निक होगी जिसके थ्रू हम जो हमारे बहुत ही छोटे जो हमारे सब्सटेंसेस या फिर सब्जेक्ट या फिर हमारा कोई भी इंडिविजुअल हो सकता है, कोई ऑब्जेक्ट कुछ भी हो सकता है, उसको अगर हम यहाँ पे विजुअलाइज कर रहे हैं तो वो हम किसके थ्रू करते हैं, microscopy के थ्रू। अब microscopy को हमने दो अलग-अलग कैटेगरीज के अंदर डिवाइड किया था, ठीक है, और जिस भी चीज़ को, जिस सोर्स का हम यहाँ पे यूज करते हैं अपने ऑब्जेक्ट को विजुअलाइज करने के लिए, उसी के बेसिस पे हमने इनको यहाँ पे अलग-अलग कैटेगरी के अंदर डिवाइड किया था। एक हमारा यहाँ पे होता था light microscopy और सेकंड हमारा यहाँ पे होता है electron microscopy. जो हमारा light microscopy होता है इसके अंदर हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम लाइट बीम का यूज करेंगे अपने ऑब्जेक्ट को विजुअलाइज करने के लिए, और इसके हमने यहाँ पे अलग-अलग पांच टाइप यहाँ पे हमने स्टडी किए हैं अपने लेक्चर्स के अंदर। फर्स्ट हमने यहाँ पे स्टडी किया था ब्राइट फील्ड microscopy, सेकंड हमारा यहाँ पे था डार्क फील्ड microscopy, नेक्स्ट हमारा यहाँ पे होता था फेज कॉन्ट्रास्ट microscopy, एक हमारा यहाँ पे था कॉन्फोकल microscopy और एक हमारा यहाँ पे होता है फ्लोरोसेंस microscopy. ठीक है, सेकंड हमारा यहाँ पे कौन सा था, electron microscopy, जिसके अंदर हमने दो टाइप्स को पढ़ा था। एक हमारा यहाँ पे होता था सैम यानी कि scanning electron microscopy, scanning electron microscopy होता था, और एक हमारा यहाँ पे होता था टैम यानी कि ट्रांसमिशन electron microscopy, ट्रांसमिशन। ठीक है, अगर हम बात करें यहाँ पे light microscopy के लिए तो इसके अंदर हमने क्या यूज किया है, यहाँ पे हमने लाइट बीम यूज किया है और यहाँ पे हमने क्या यूज किया है, इलेक्ट्रॉन बीम यहाँ पे हमने यूज किया है। अब यहाँ पे एक हमारा फॉर्मूला होता था जो हमारा लिमिट ऑफ रिजोल्यूशन के लिए होता था, जिसके अंदर हम क्या करते थे, ये हमारा होता था यहाँ पे zero point six one lambda divided by, ये लैम्डा हमारा यहाँ पे क्या होता था, वेवलेंथ होती थी। नीचे हमारा यहाँ पे होता था न्यूमेरिकल अपर्चर, न्यूमेरिकल अपर्चर हमारा क्या होता था, ये हमारा होता था n into sine alpha, ठीक है। ये हमारी वैल्यू हम फिक्स कर देते थे, तो जो हमारा यहाँ पे लैम्डा होगा यानी कि जो हमारे यहाँ पे वेवलेंथ होगी उसके ऊपर हमारा क्या होगा, जो हमारा लिमिट ऑफ रिजोल्यूशन होगा वो हमारा डिपेंड करेगा। जितना कम हमारा यहाँ पे वेवलेंथ होगी उतना ही कम हमारा यहाँ पे क्या होगा, लिमिट ऑफ रिजोल्यूशन होगा, और जितना कम हमारा यहाँ पे लिमिट ऑफ रिजोल्यूशन होता है उतना ही ज़्यादा हमारा यहाँ पे क्या होगा, जो हमारी रिजोल्विंग पावर होगी, क्योंकि रिजोल्विंग पावर और जो हमारी लिमिट ऑफ रिजोल्यूशन है वो एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा। तो यानी कि जितना कम हमारा यहाँ पे लिमिट ऑफ रिजोल्यूशन उतनी ही ज़्यादा हमारे यहाँ पे रिजोल्विंग पावर। और इसी को हम यहाँ पे अगर बेसिक लेके चले तो जो हमारे यहाँ पे इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी होता है इसकी जो रिजोल्विंग पावर होगी वो यहाँ पे क्या होगी, हाई होगी। क्यों होती है? क्योंकि यहाँ पे जो वेवलेंथ होती है वो क्या होगी, यहाँ पे कम होती है, इलेक्ट्रॉन की वेवलेंथ कम होगी एज कंपेयर टू लाइट, और यहाँ पे जो रिजोल्विंग पावर होगी वो एज कंपेयर टू जो हमारे यहाँ पे इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी है उसके कंपेयर में इसकी जो रिजोल्विंग पावर है वो हमारे यहाँ पे कम होगी। बट अगर हम यहाँ पे बात करें लाइट माइक्रोस्कोपी के लिए तो इसका जो प्लस पॉइंट होता है वो हमारा क्या होता है कि यहाँ पे हम एक लाइव सेल को विजुअलाइज कर सकते हैं, जबकि जो हमारा इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी होता है इसके अंदर हमारा, हमने जैसे कि इन लेक्चर के अंदर डिस्कस भी किया था सैम और टैम के अंदर, वहाँ पे हमारा एक टॉपिक आता था सैंपल प्रिपरेशन का, जो कि हमने सैम और टैम दोनों के अंदर डिस्कस किया था। और जब हम सैंपल प्रिपरेशन करते हैं तो उस टाइम पे जो हमारा लाइव सेल है, लिविंग सेल है, उसकी हमारी डेथ हो जाती थी। और सेकंड यहाँ पे क्योंकि हम इलेक्ट्रॉन बीम का यूज करते हैं तो इलेक्ट्रॉन बीम भी क्या कर सकती है, जो लाइव सेल है, लिविंग सेल है, उसकी डेथ कॉज कर सकती है। तो इसीलिए यहाँ पे हम लिविंग सेल को विजुअलाइज नहीं कर सकते, यहाँ पे हम डेड सेल को विजुअलाइज करते हैं, ठीक है। और एक हमारे यहाँ पे डिफरेंस आता था कि जो हमारी लाइट माइक्रोस्कोपी होता है इसके अंदर हम यहाँ पे ऑप्टिकल लेंसेज का यूज करते हैं, ऑप्टिक लेंस, और इसीलिए इसको ऑप्टिकल माइक्रोस्कोपी भी बोलते हैं। दूसरी तरफ अगर जो हमारे यहाँ पे इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी की हम बात करें तो इसके अंदर जो हमारे लेंसेज यूज होते हैं वे हमारे कौन से होंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक लेंसेज, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक लेंसेज, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ पे बेसिक जो हमने अभी स्टडी किया था, और अगर आपको इनमें से किसी भी टेक्निक के बारे में अगर ब्रीफली स्टडी करना हो तो आप हमारे लेक्चर्स के थ्रू स्टडी कर सकते हो। आज के लेक्चर में यहाँ पे सिर्फ हम क्वेश्चंस को ही डिस्कस करके चलेंगे। तो फर्स्ट हमारे यहाँ पे क्वेश्चन आता है, which one of the following sets of terms is match correctly. यहाँ पे हमें डिफरेंट अलग-अलग माइक्रोस्कोपी टेक्निक्स दी हुई है और उसके रिगार्डिंग यहाँ पे कुछ पॉइंट दिए हुए हैं, उसमें से हमें उस ऑप्शन को यहाँ पे सिलेक्ट करना है जो कि हमारे यहाँ पे करेक्टली मैच हो रहा हो। जैसे कि अगर हम यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन के लिए बात करें तो यहाँ पे हमारा क्या है, फ्लोरेसेंस माइक्रोस्कोपी, और इसके लिए उन्होंने यहाँ पे क्या बोला है, use of dye that absorb and emit light of the same wavelength. ये हमारा यहाँ पे इनकरेक्ट होगा क्योंकि इन्होंने यहाँ पे क्या बोला है, सेम वेवलेंथ। जब हमने फ्लोरेसेंस माइक्रोस्कोपी को स्टडी किया था तो उस टाइम पे हमने बताया था कि यहाँ पे क्या होगा कि जैसे हमने यहाँ पे एक लाइट को यूज किया, यहाँ पे हमारा कोई सब्जेक्ट है, ठीक है, जिसको हम यहाँ पे विजुअलाइज करना चाह पा रहे हैं, तो जब इसके ऊपर यहाँ पे लाइट आएगी तो जो ये यहाँ पे लाइट इसके ऊपर आई है, ठीक है, तो इसकी जो यहाँ पे एनर्जी होती है वो क्या होगी, यहाँ पे ज्यादा होती है। एनर्जी ज्यादा होने की वजह से जो इसकी यहाँ पे वेवलेंथ होती है वो क्या होगी यहाँ पे, कम होगी, ठीक है। एनर्जी और जो वेवलेंथ होती है इनका आपस में जो रिलेशनशिप होगा वो कैसा होगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, ठीक है। तो यानी कि अगर एनर्जी ज्यादा है तो वेवलेंथ यहाँ पे क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। अब यहाँ पे क्या होता है कि ये जो हमारे यहाँ पे लाइट इसके ऊपर आई है तो यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन है जो कि अभी किस स्टेट में है, ग्राउंड स्टेट में है, तो ये क्या होगा, ये इस एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगा और ये हमारे यहाँ पे चला जाता है एक्साइटेड स्टेट के अंदर। ये हमारा गया यहाँ पे एक्साइटेड स्टेट में। एक्साइटेड स्टेट में कुछ देर रहने के बाद ये क्या होगा, अब ये वापस से यहाँ पे वापस ग्राउंड स्टेट में आएगा और जब ये ग्राउंड स्टेट में आता है ना तो यहाँ से क्या होगा, यहाँ से हमारी वेवलेंथ रिलीज होती है। जो ये वेवलेंथ यहाँ पे रिलीज हुई, इसकी जो एनर्जी होती है वो यहाँ पे कम हो गई। जो हमारे यहाँ पे आई थी ना लाइट, तो जब ये जब जा रही है तो इसकी जो एनर्जी होगी वो कम हो जाती है और जिसकी वजह से जो वेवलेंथ होगी यहाँ पे क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगी, ठीक है। तो यानी कि जो जब एमिट होके, जब एमिट लाइट हो रही है तो उस टाइम पे जो लाइट है उसकी जो वेवलेंथ है या वो यहाँ पे क्या होती है, ज्यादा रहेगी, ठीक है। इन्होंने यहाँ पे क्या बोला, सेम वेवलेंथ, तो इसीलिए ये हमारे यहाँ पे इनकरेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट हमारे यहाँ पे कॉन्फोकल माइक्रोस्कोपी, इसके लिए उन्होंने क्या बोला है, use of pin point illumination and detection aperture, बिल्कुल करेक्ट है। कॉन्फोकल माइक्रोस्कोपी के अंदर हमारा डिटेक्शन अपर्चर रहता है और उसके अलावा यहाँ पे हमारी पिन पॉइंट इल्यूमिनेशन होती है। कॉन्फोकल के अंदर हमारा मेन पॉइंट ही क्या होता था, हम यहाँ पे एक आउट ऑफ फोकस वाले बात करते थे, एक हमारा इन फोकस, एक हमारा आउट ऑफ फोकस, यानी कि हम यहाँ पे अलग अलग डेप्थ पे हमारे स्पेसिमेन को ले लेते थे और एक टाइम पे सिर्फ हम एक ही टाइप की डेप्थ की हम यहाँ पे सिर्फ स्टडी करते थे, उसी को हम यहाँ पे विजुअलाइज करते थे, बाकी को हम क्या कर देते हैं यहाँ पे, बाकी डेप्थ को हम यहाँ पे आउट ऑफ फोकस कर देते थे, ठीक है। तो ये हमारे यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट रहेगा। और अगर हम यहाँ पे थर्ड ऑप्शन को देखें तो थर्ड ऑप्शन हमारा बिल्कुल same to same second option के जैसा है, जैसे कि confocal microscopy use of pin point illumination and detection aperture, यानी कि ये दोनों के दोनों ही हमारे ऑप्शन यहाँ पे क्या रहेंगे, करेक्ट रहेंगे, ठीक है। तो सेकंड और थर्ड हमारे यहाँ पे दोनों ही करेक्ट है। नेक्स्ट उसके बाद हमारे यहाँ पे है गैस क्रोमेटोग्राफी, इसके अंदर उन्होंने क्या बताया, use of analysis of non violet volatile carbohydrate molecule, ये हमारे यहाँ पे इनकरेक्ट हो जाता है क्योंकि जो हमारी गैस क्रोमेटोग्राफी होती है उसके अंदर हम वोलेटाइलाइज्ड मॉलिक्यूल्स को हम यहाँ पे यूज करते हैं, ठीक है। तो ये हमारे यहाँ पे इनकरेक्ट, तो सेकंड और थर्ड हमारे यहाँ पे करेक्ट रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट हमारे यहाँ पे क्वेश्चन है, which one of the following is used as a source of excitation in a confocal microscope. जब हमने कॉन्फोकल माइक्रोस्कोपी को स्टडी किया था तो उस टाइम में मैंने आपको बताया था कि आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है कि कॉन्फोकल माइक्रोस्कोपी के अंदर एज कंपेयर टू अदर हमारे जो लाइट माइक्रोस्कोपी की टेक्निक्स होती थी, टाइप्स होते थे, बाकी के अंदर हम क्या करते थे, वहां पे हम एक लाइट सोर्स को यूज कर लेते थे नॉर्मली, ठीक है। लेकिन जो हमारा कॉन्फोकल माइक्रोस्कोपी होता है उसके अंदर हम जो लाइट सोर्स यूज करते हैं वो हम कौन सा यूज करते हैं, लेजर को हम यहाँ पे यूज करेंगे, ठीक है। तो इसीलिए जो हमारे यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन होगा वही हमारे यहाँ पे करेक्ट होगा। उसके बाद नेक्स्ट हमारे यहाँ पे क्वेश्चन आता है, to spatio temporally detect the localization of two proteins A and B using a confocal microscope, an investigator plan to localize a few fluorescent protein X, Y, Z and T.
The excitation and the emission spectra of these two of these fluorescent proteins are shown below. अब यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है कि यहाँ पे कोई इन्वेस्टिगेटर है और वो क्या करना चाह रहा है, वो दो प्रोटीन ए और बी प्रोटीन्स की लोकलाइजेशन को यहाँ पे डिटेक्ट करना चाह रहा है। ठीक है, किसकी हेल्प से, कॉन्फोकल माइक्रोस्कोपी की हेल्प से। क्लियर है। अब इसको यहाँ पे डिटेक्ट करने के लिए, उनकी लोकलाइजेशन को यहाँ पे डिटेक्ट करने के लिए उन्होंने क्या किया, यहाँ पे कुछ फ्लोरेसेंट प्रोटीन को यहाँ पे सिलेक्ट किया, एक्स, वाई, जेड और टी, और इनमें से उनका जो एक्साइटेशन और जो एमिशन स्पेक्ट्रा है उसके लिए हमें यहाँ पे डाटा गिवन है। ठीक है, देखो इन्वेस्टिगेटर है वो ए और बी को यहाँ पे उनकी लोकलाइजेशन को डिटेक्ट करना चाह रहा है, जिसके लिए उन्होंने यहाँ पे कुछ फ्लोरेसेंट प्रोटीन को यहाँ पे सिलेक्ट किया हुआ है एक्स, वाई, जेड और टी, और उनका जो एक्साइटेशन और जो एमिशन स्पेक्ट्रा है वो हमें यहाँ पे गिवन है। एक्साइटेशन स्पेक्ट्रा क्या होता है कि जैसे हमारे यहाँ पे कोई एमिशन प्रोटीन हो गया, अब इसके ऊपर जब यहाँ पे लाइट आएगी तो किस वेवलेंथ की यहाँ पे हमारी लाइट होनी चाहिए जिससे कि इसके जो यहाँ पे फ्लोरेसेंट प्रोटीन है वो हमारे यहाँ पे क्या हो जाए, इसका जो इलेक्ट्रॉन है वो हमारे यहाँ पे एक्साइट हो जाए। ठीक है, जिस वेवलेंथ पे हमारा एक्साइट हो जाएगा वही हमारी क्या हो जाएगी, इसकी एक्साइटेशन वेवलेंथ। जैसे कि अगर हम यहाँ पे एक्स के लिए बात करें तो इसकी जो मैक्सिमम जो यहाँ पे एक्साइटेशन है वो हमारी कौन सी हो जाएगी, 400 नैनोमीटर पे। ठीक है, तो अगर हम इस वेवलेंथ की यहाँ पे लाइट को यूज करेंगे तो जो हमारा एक्स यहाँ पे फ्लोरेसेंट प्रोटीन होगा उसका इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक्साइटेड हो जाएगा, और एक्साइट होने के बाद ये हमारा वापस से क्या आता है, वापस से हमारा ग्राउंड स्टेट में आएगा, और जब ग्राउंड स्टेट में आता है तो उस टाइम पे जो हमारे यहाँ पे वेवलेंथ रिलीज होगी, ठीक है, वो हमारी क्या हो जाएगी यहाँ पे एमिशन वेवलेंथ। ठीक है, और उसके लिए भी यहाँ पे हमें जो एमिशन स्पेक्ट्रा है एक्स, वाई, जेड और टी के लिए वो हमें यहाँ पे गिवन है। ठीक है, तो ये दोनों चीजें हमें यहाँ पे एमिशन और जो इसका यहाँ पे एक्साइटेशन वेवलेंथ है वो हमें यहाँ पे गिवन है इस डाटा के अंदर। और इसके बेस पे हमें क्या बताना है, which one of the following option comprises a fluorescent pair that is best suited to conduct such an experiment. अब जो हमने यहाँ पे ये चार जो हमने यहाँ पे फ्लोरेसेंट प्रोटीन्स की बात की है, इसमें से हमें एक बेस्ट पेयर को यहाँ पे सिलेक्ट करना है, किसके लिए, जो हम यहाँ पे ए और बी की लोकलाइजेशन को यहाँ पे कॉन्फोकल माइक्रोस्कोपी के अंदर डिटेक्ट करना चाह रहे हैं। ठीक है, तो इसके लिए हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, अब देखो हमें यहाँ पे एक ए के लिए यहाँ पे फ्लोरेसेंट प्रोटीन चाहिए, एक हमें यहाँ पे बी के लिए फ्लोरेसेंट प्रोटीन चाहिए। अब यहाँ पे हमें ध्यान क्या रखना है, फर्स्ट यहाँ पे पॉइंट हमें ध्यान में रखना है कि जो इनका एक्साइटेशन स्पेक्ट्रा हो वो हमारा अलग अलग हो। ठीक है, अगर ये एक ही इनके जो एक्साइटेशन स्पेक्ट्रा है अगर वो एक दूसरे के साथ यहाँ पे ओवरलैप हो जाते हैं तो उससे यहाँ पे प्रॉब्लम क्या रहेगी कि यहाँ पे हम जैसे कि अगर इसको एक्साइट करने के लिए अगर हम यहाँ पे इसको विजुअलाइज करना है तो इसके लिए हम जो यहाँ पे लाइट को यूज करेंगे तो उसके साथ साथ हमारा क्या हो जाएगा, बी वाला भी यहाँ पे हमारा एक्साइटेड स्टेट में चला जाएगा, और उससे प्रॉब्लम क्या होगी कि इसको हम यहाँ पे अलग अलग टाइम पे अलग अलग इनको यहाँ पे डिटेक्ट नहीं कर पाएंगे। ठीक है, हमें यहाँ पे यूं नहीं पता चलेगा ना, अभी जैसे कि हमने यहाँ पे अगर इनका एक्साइटेड स्पेक्ट्रा अलग अलग है तो, तो हमें यहाँ पे पता है कि इस वेवलेंथ जो हमारे यहाँ पे हमारा जो विजुअलाइज होगा, ठीक है, देखो प्रोटीन के ऊपर यूं अलग से नाम नहीं होता कि ये हमारा ए प्रोटीन है, ये हमारा बी प्रोटीन है, हमें पता किससे चलेगा, जो हमने यहाँ पे लाइट को यूज किया है। तो जिस लाइट को हम यहाँ पे यूज करेंगे उससे हमें क्या पता चल जाएगा यहाँ पे कि हमारा यहाँ पे इस पर्टिकुलर वेवलेंथ पे जो हमारा एक्साइट हुआ होगा वो हमारा कौन सा होगा, ए होगा, और दूसरे पे हमारा कौन सा होगा, बी होगा। बट यहाँ पे एक और चीज है, अब जो हमारा यहाँ पे जैसे हमने बताया एक्साइटेशन स्पेक्ट्रा तो हमारा क्या करता है, सिर्फ उसको एक्साइटेड स्टेट में लेके चला जाता है, ठीक है। बाद में क्या होता है, ये हमारा वापस यहाँ पे ग्राउंड स्टेट में आएगा और उस टाइम पे भी हमारी यहाँ पे वेवलेंथ रिलीज होगी, उसकी भी कुछ एनर्जी यहाँ पे होगी, ठीक है। अब ये जो यहाँ पे एमिशन स्पेक्ट्रा है ना, ये भी हमारा बी वाले के जो यहाँ पे एक्साइटेशन स्पेक्ट्रा है उसके साथ यहाँ पे ओवरलैप नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? जैसे कि अगर हम यहाँ पे बात करें कि इसका जो हमारा एमिशन स्पेक्ट्रा है वो इसके साथ अगर यहाँ पे ओवरलैप हो गया तो हम यहाँ पे क्या कह रहे थे कि हमें यहाँ पे सिर्फ एक अगर हम यहाँ पे वेव पर्टिकुलर कोई हमारी वेवलेंथ है जिसको हम यूज करके सिर्फ एक को हम यहाँ पे विजुअलाइज करना चाह रहे थे, बट इसकी जो एमिशन स्पेक्ट्रा है उसकी वजह से क्या हो रहा है कि बी भी हमारा यहाँ पे एलिमिनेट हो गया और एलिमिनेट होने की वजह से हम यहाँ पे ए और बी को यहाँ पे डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए इन दोनों का जो हमारा यहाँ पे स्पेक्ट्रा होने चाहिए, जैसे कि अगर हम यहाँ पे बात करें एक्स के लिए तो इनका जो एक्साइटेशन स्पेक्ट्रा है वो भी यहाँ पे एक दूसरे के साथ कवर नहीं होना चाहिए, और जो इनका यहाँ पे एमिशन स्पेक्ट्रा है, ठीक है, जो यहाँ पे हमारा एक्स का, जैसे कि अगर हम यहाँ पे बात करें एक्स का जो यहाँ पे एमिशन स्पेक्ट्रा है वो हमारा, अगर हम यहाँ पे जैसे कि टी को लेके चलते हैं, टी का हमारा ऐसा यहाँ पे एक्साइटेशन स्पेक्ट्रा है जो कि इसके साथ बिल्कुल भी यहाँ पे ओवरलैप नहीं होगा। इसका लास्ट पॉइंट यहाँ पे ये आता है हमारा 500 के आसपास, इसका जो एक्साइटेशन स्पेक्ट्रा है वो हमारा 500 से ही स्टार्ट हो रहा है, तो ये इसको बिल्कुल भी यहाँ पे टच भी नहीं कर रहा, ठीक है। तो इसीलिए जो हमारा एक्स और जो टी, ये हमारे यहाँ पे सबसे बेस्ट पेयर बनाएगा फ्लोरोसेंट प्रोटीन के लिए। जैसे कि अगर हम यहाँ पे बात करते, अगर हम यहाँ पे वाई को ही सिलेक्ट कर लेते तो चलो यहाँ पे तो ये इसको ज्यादा ओवरलैप नहीं कर रहा, बट जो यहाँ पे इसका एमिशन स्पेक्ट्रा है वो क्या कर रहा है, वो इसकी एक्साइटेशन स्पेक्ट्रा को बिल्कुल कवर कर रहा है, ठीक है। सिमिलर ये यहाँ पे जेड वाले को भी कवर कर रहा है कुछ, तो इसीलिए जो हमारा एक्स और जो हमारा टी होगा ये यहाँ पे क्या करेंगे, एक दूसरे के साथ बेस्ट पेयर की यहाँ पे फॉर्मेशन करेंगे, और इसीलिए जो हमारे यहाँ पे थर्ड ऑप्शन होगा वही हमारे यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट हमारे यहाँ पे क्वेश्चन आता है, in order to visualize the intracellular organization of a cell one can utilize various microscopy based technique, these include. यहाँ पे इन्होंने क्या बोला है कि जो हमारा इंट्रासेलुलर ऑर्गेनाइजेशन होती है किसी सेल की, उसको विजुअलाइज करने के लिए हम यहाँ पे अलग-अलग टाइप की माइक्रोस्कोपी टेक्निक को यहाँ पे हम यूज कर सकते हैं, जिसमें से कुछ यहाँ पे इन्होंने दी हुई है, जैसे कि differential interference contrast, DIC microscopy, ठीक है, एक हमारे यहाँ पे फेज कॉन्ट्रास्ट, एक हमारे यहाँ पे dark field, epifluorescence microscopy, scanning electron microscopy, transmission electron microscopy और एक हमारे यहाँ पे कॉन्फोकल माइक्रोस्कोपी। जो यहाँ पे एपिफ्लोरेसेंस हमारा दिया हुआ है ना, ये हमारा फ्लोरेसेंस वाला ही माइक्रोस्कोपी हम यहाँ पे इसको लेके चल सकते हैं, ठीक है। इसमें यहाँ पे ज्यादा कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है, ये हमारा फ्लोरेसेंस माइक्रोस्कोपी हो जाता है। तो इसके ये हमारी अलग अलग टेक्निक यहाँ पे दी हुई है और हमें पूछा क्या गया है यहाँ पे, which one of the above mentioned microscope can be used to study the intracellular dynamics using the live cell imaging. यहाँ पे आपको पॉइंट ध्यान में क्या रखना है, लाइव सेल इमेजिंग की यहाँ पे इन्होंने बोला हुआ है, यानी कि हमें लिविंग सेल को यहाँ पे विजुअलाइज करना है। और हमने यहाँ पे जब इंट्रो ही दिया था आज यहाँ पे फर्स्ट स्लाइड के अंदर भी, तो उसमें हमने बताया था कि जो हमारे इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी होती है उसके अंदर हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी उसके अंदर हम लिविंग सेल को विजुअलाइज नहीं कर सकते।
इसका मतलब क्या होता है कि जो हमारे यहाँ पे ई है, यानी कि स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी, ये हमारे यहाँ पे एक्सक्लूड हो गया। ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी, ये भी हमारे यहाँ पे एक्सक्लूड हो गया। यानी कि ई और एफ तो हमारा किसी भी ऑप्शन के अंदर हमारा नहीं होना चाहिए, ठीक है। जिसके अंदर इनमें से कोई भी होगा वो हमारा इनकरेक्ट हो जाएगा। तो जैसे कि अगर मैं पे फर्स्ट ऑप्शन के लिए बात करें ए बी ई एफ, तो ये दोनों ही दिए हुए हैं, तो ये हमारा इनकरेक्ट। यहाँ पे भी दोनों दिए हुए हैं, ये भी इनकरेक्ट। यहाँ पे हमारा ई और एफ हमारा कोई भी नहीं दिया हुआ, ए दिया हुआ है जो हमारा डीआईसी माइक्रोस्कोपी होता है, इसको हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं लिविंग सेल के लिए। सेकंड हमारे यहाँ पे है फेज कॉन्ट्रास्ट, इसको भी यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे यहाँ पे है डार्क फील्ड, इसको भी हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। एपिफ्लोरेसेंस को भी यूज कर सकते हैं और कॉन्फोकल को भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि लाइट के अंदर तो हम यहाँ पे विजुअलाइज कर सकते हैं ना, ठीक है। लाइट में तो हमें कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, ठीक है। अगर हम उसकी फिक्सेशन अगर वगैरह करते हैं, हम अगर हम फिक्सेशन उसकी यूज करें, ठीक है, या फिर वहाँ पे हम कोई स्टेन को अगर हम यहाँ पे यूज करें तो वहाँ पे उसकी डेथ हो सकती है। लेकिन अगर हम स्टेन को यूज ना करें तो लाइट माइक्रोस्कोपी के अंदर हम लिविंग सेल को विजुअलाइज कर सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत वहाँ पे हमें आने वाली नहीं है। तो इस वजह से जो हमारे यहाँ पे ए बी सी डी और जो हमारा जी है, ये ही हमारे यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन में आएंगे और इसीलिए यही हमारे यहाँ पे सेकंड ऑप्शन करेक्ट बनता है। लास्ट ऑप्शन के अंदर यहाँ पे फिर से हमें ई और एफ दिया हुआ है, तो इसलिए ये भी हमारे यहाँ पे इनकरेक्ट। तो अगर आपको यहाँ पे इतना भी पता है कि इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी से हम यहाँ पे लिविंग सेल को विजुअलाइज नहीं कर सकते, तो भी हमारा यहाँ पे ये इजीली जो हमारा सेकंड ऑप्शन है वो हमारे यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम यहाँ पे क्वेश्चन की बात करते हैं, जो कि आज का हमारा यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन है। Electron microscopes have much higher resolution than any other of light microscope because, यहाँ पे इन्होंने क्या बोला है कि जो हमारा इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप होता है उसकी जो रेजोल्यूशन होती है वो हाई रहेगी as compare to any type of light of microscope. और वो क्यों होती है, हमने बताया था कि इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के अंदर जो हम यहाँ पे इल्यूमिनेशन के लिए जो इलेक्ट्रॉन बीम हम यहाँ पे यूज करेंगे, अब इलेक्ट्रॉन बीम हम यूज कर रहे हैं तो इलेक्ट्रॉन की जो यहाँ पे वेवलेंथ होती है वो क्या होती है, कम होगी। इलेक्ट्रॉन की अगर यहाँ पे वेवलेंथ कम होगी तो यानी कि जो इसकी लिमिट ऑफ रिजोल्यूशन होगी वो भी क्या होगी, कम हो जाएगी। और जितनी कम यहाँ पे लिमिट ऑफ रिजोल्यूशन होगी उतनी ही ज्यादा हमारे यहाँ पे रिजोल्विंग पावर होती है, ठीक है। तो अगर लाइट माइक्रोस्कोपी के कंपेयर में जिनकी जो वेवलेंथ थी वो ज्यादा थी, जिनकी जो एल ओ आर थी वो भी क्या थी यहाँ पे ज्यादा थी, जो रिजोल्विंग पावर थी वो क्या हो गई थी यहाँ पे कम हो गई थी। तो अगर इसकी रिजोल्विंग पावर ज्यादा है तो इसका बेसिक प्रिंसिपल क्या होगा कि इसके अंदर जो हम इलेक्ट्रॉन बीम यूज करते हैं उसकी वेवलेंथ यहाँ पे क्या होती है, कम होती है। तो वही हमें यहाँ पे सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पे इन्होंने ये फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे टिक किया हुआ है, ये हमारा यहाँ पे इनकरेक्ट ऑप्शन है। आपको यहाँ पे यूं नहीं है कि ये यहाँ पे क्लिक कर दिया तो ये हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा, ऐसा नहीं है। यहाँ पे हमें फर्स्ट ऑप्शन में क्या दिया है, ऑफ देयर हाई मैग्निफिकेशन. अरे हाई मैग्निफिकेशन तो हमें पता ही नहीं, यहाँ पे हमें उस चीज तो मतलब है ही नहीं, ठीक है। तो इसीलिए ये तो हमारे यहाँ पे इनकरेक्ट ही हो गया फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट यहाँ पे है the lenses used are of a much higher quality, ठीक है। हम यहाँ पे कह सकते हैं कि यहाँ पे हम जो माइक्रोस्कोप को यहाँ पे हम जो लेंसेज यूज कर रहे हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक लेंसेज को हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं, वो हमारे यहाँ पे हाई क्वालिटी के हो सकते हैं, बट उसकी वजह से रिजोल्विंग पावर के ऊपर हमारा इतना ज्यादा इफेक्ट यहाँ पे नहीं रहेगा, ठीक है। तो ये भी हमारा यहाँ पे एक्सक्लूड कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे यहाँ पे of very short wavelength of electron, बिल्कुल करेक्ट है, जो इलेक्ट्रॉन्स है उनकी जो वेवलेंथ होती है वो बिल्कुल कम होगी, तो इसी वजह से यहाँ पे जो रिजोल्विंग पावर है वो ज्यादा होती है। The image are viewed on screen rather than the directly using an eye piece और ओक्यूलर लेंस। तो ये हमारे यहाँ पे पॉइंट तो देखो ये करेक्ट है, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी होती है उसके अंदर हम क्या करते हैं, जो हमारी इमेज होती है वो स्क्रीन के ऊपर बनती है, एक सिस्टम यहाँ पे होगा उसके ऊपर हमारी यहाँ पे इमेज बनेगी, उसको हम जो डायरेक्ट ओक्यूलर लेंस जो हमारा लाइट माइक्रोस्कोपी के अंदर हमारा होता है, आई पीस हमारा होता है, उसके थ्रू हम जैसे कि लाइट माइक्रोस्कोप के अंदर उसको विजुअलाइज कर लेते हैं, वो हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के अंदर ऐसे विजुअलाइज नहीं कर सकते। उसके लिए हमारे यहाँ पे एक सिस्टम रहेगा, उसके ऊपर स्क्रीन रहेगी, स्क्रीन के अंदर हम यहाँ पे इसको विजुअलाइज करते हैं। ये हमारा पॉइंट तो ठीक है, लेकिन इसकी वजह से जो हमारा यहाँ पे हमें पूछा गया है कि जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है उसकी रिजोल्यूशन पावर यहाँ पे ज्यादा होती है, उसको यहाँ पे ये जस्टिफाई नहीं कर रहा, तो इसीलिए ये भी हमारे यहाँ पे इनकरेक्ट होगा। तो जो हमारे यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है वो हमारा थर्ड ऑप्शन होगा। यहाँ पे क्या है, of very short wavelength of electron, ठीक है, तो यही हमारे यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो गया। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। अगर आपको ये हमारी वीडियो यूजफुल लगी हो तो please like and share this video, और अगर आपको इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी या फिर लाइट माइक्रोस्कोपी से रिलेटेड अगर कोई भी डाउट अगर रहता है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन के अंदर हमें बता सकते हो, या फिर आप हमारे telegram group को भी ज्वाइन कर सकते हो जहाँ पे आप अपने डाउट को क्लियर कर सकते हो। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही, थैंक यू। अगर आपको ये वीडियो हमारी यूजफुल लगी हो तो please like and share this video, और CSIR life science से रिलेटेड इसी तरीके के इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स करने के लिए please subscribe to our YouTube channel scholars concept. Thank you.